नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Shujaat एक बार फिर से आपका welcome करता हूं। आज के इस वीडियो में हम जोड़ों में होने वाले दर्द के विषय में जानेंगे, हड्डियों में होने वाले दर्द के विषय में जानेंगे और इसका क्या घरेलू उपचार संभव है इसके विषय में भी चर्चा करेंगे। कृपया इस वीडियो को अंत तक देखिए, यह वीडियो बहुत ही उपयोगी होने वाला है। दोस्तों, अक्सर मरीज शिकायत करते हैं कि उनके जोड़ों में या उनकी हड्डियों में अचानक दर्द हो जाता है। यह दर्द कई बार शरीर के बड़े जोड़ों में आता है, जैसे कि कंधे का जोड़ है, घुटने का जोड़ है, हिप जॉइंट है। कई बार ये शरीर के छोटे जोड़ों में भी आता है, जैसे हाथ पैर के जोड़ हैं, कलाई के जोड़ हैं, उंगलियों के जोड़ हैं। इन छोटे जोड़ों में भी अचानक दर्द आ जाता है। इन दर्दों में कई बार इन जोड़ों में दर्द के साथ साथ सूजन भी आती है और कभी कभी बुखार भी आ जाता है। दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि जोड़ों में अचानक दर्द और सूजन आने के कारण क्या होते हैं। पहला कारण होता है इंजरी, जैसे कि कोई चोट लग जाना, जैसे कोई एक्सीडेंट हो गया उसमें जोड़ों में हड्डियों में चोट लग गई, या कभी कोई मरीज ऊंचाई से गिर गया तो उसमें उसको हड्डियों में जोड़ों में चोट लग जाती है। कई बार चलते चलते फिसल गए या पैर मुड़ गया, उसमें भी चोट लग जाती है। यह चोट कई प्रकार की हो सकती है। फ्रैक्चर हो सकता है, जोड़ों में फ्रैक्चर हो सकता है, हो सकता है जोड़ों में खून जमा हो जाए। कई बार जोड़ों के मसल्स और लिगामेंट टियर हो जाते हैं या मसल्स और लिगामेंट में इंजरीज हो जाती हैं, जिसको हम मोच आना कहते हैं। तो चोट कई प्रकार की हो सकती है। कई बार मरीजों को एज रिलेटेड आर्थराइटिस होता है, यानी कि गठिया होता है, इसके कारण उनको अचानक जोड़ों में और हड्डियों में दर्द महसूस होता है। कई बार जोड़ों में सूजन भी आ जाती है। अन्य कारण है जोड़ों में और हड्डियों में अचानक दर्द आने का, वो कारण है इन्फेक्शन। कई बार इन्फेक्शन के कारण जोड़ों में हड्डियों में मवाद हो जाता है, सूजन आ जाती है, लाली आ जाती है। तो इन्फेक्शन के कारण भी जोड़ों में और हड्डियों में अचानक। एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है जोड़ों में अचानक दर्द आने का, वह है गठिया बाय। कई बार गठिया बाय के कारण भी मरीजों को जोड़ों में अचानक दर्द और सूजन आ जाती है। अक्सर सर्दी के मौसम में मरीज शिकायत करते हैं कि उनको जोड़ों में दर्द हो रहा है या उनके जोड़ों में जकड़ाहट आ रही है, जोड़ स्टिफ हो गए हैं, तो इसको हम गठिया बाय बोलते हैं। कई बार सुबह सुबह उठने पर भी मरीज को जोड़ों में दर्द महसूस होता है, जोड़ों में स्टिफनेस महसूस होती है या जकड़ाहट महसूस होती है, यह भी गठिया बाय के कारण होता है। दोस्तों, कभी कभी हमारे शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है।
और यूरिक एसिड की मात्रा अत्यधिक बढ़ जाने के कारण यूरिक एसिड के क्रिस्टल हमारे जोड़ों में जमा हो जाते हैं और ये भी जोड़ों में दर्द और सूजन को जन्म देते हैं। दोस्तों, ऐसा होता है कि किसी व्यक्ति का खान पान सही ना हो, कैल्शियम की मात्रा उसके भोजन में बहुत कम हो, विटामिन डी की मात्रा कम हो, तो शरीर में भी कैल्शियम की मात्रा कम होने लगती है, विटामिन डी की मात्रा कम होने लगती है, जिससे हड्डियाँ फुसफुसी हो जाती हैं और जोड़ों में हड्डियों में दर्द आने लगता है। कभी कभी बढ़ती ही उम्र के कारण भी जोड़ों का प्रयोग करने के कारण जोड़ों में घिसाव आता है, वहाँ पर वियर एंड टीयर आता है और जोड़ों में दर्द आने लगता है। तो ये तो हुए दोस्तों जोड़ों में दर्द आने के सामान्य कारण। अब हम देख लेते हैं कि जोड़ों में यदि किसी व्यक्ति को अचानक दर्द आया है, सूजन आई है, तो क्या क्या जांचें हम उसको करवानी चाहिए। सबसे पहली बेसिक जांच है एक्सरे करवाना चाहिए उसको, जोड़ों का एक्सरे करवाना चाहिए जहाँ पे दर्द आ रहा है। इससे हमें बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मिल जाती है, फ्रैक्चर के बारे में जानकारी मिल जाती है, यदि जोड़ों में कहीं खून जमा है उसके विषय में जानकारी मिल जाती है, कोई लिगामेंट टीयर इंजरी वगैरह है उसकी भी जानकारी मिल जाती है। खून की जांचें भी कुछ करवानी चाहिए, इससे इन्फेक्शन के विषय में जानकारी मिल जाती है, अथवा विटामिन B12 या कैल्शियम की कमी तो नहीं है। तो ये कुछ अत्यंत आवश्यक जांचें हैं। यदि हम गठिया बाय का शक कर रहे हैं तो हमें मरीज का RA factor भी करवाना चाहिए। ये जांचें सस्ती हैं, ज़्यादा महंगी नहीं है और हर जगह उपलब्ध हैं। आप कृपया जरूर करवाएं यदि प्रॉब्लम है आपको। आइए अब हम देख लेते हैं जोड़ों में दर्द का घरेलू उपचार क्या क्या हो सकता है। यदि आपको जोड़ों में दर्द है, जोड़ों में सूजन है, कृपया निम्नलिखित उपाय अपनाएं। प्रथम उपाय है कि ज़मीन पर आप ना बैठें, उखड़ू ना बैठें, ज़मीन पर आलती पालती मारकर ना बैठें, इससे जोड़ों में दर्द सूजन बढ़ जाएगा। सीढ़ियों का प्रयोग ना करें, सीढ़ियों से चढ़ना उतरना कम कर दें अथवा बिल्कुल ही बंद कर दें संभव है तो। अपना वजन नियंत्रित करें, क्योंकि यदि वजन ज़्यादा होगा तो जोड़ों पे ज़्यादा लोड पड़ेगा और जोड़ में दर्द बढ़ेगा। अपने खाने में कैल्शियम की मात्रा बढ़ाएं, विटामिन डी की मात्रा बढ़ाएं, धूप में बैठें, विटामिन डी का नेचुरल सोर्स है। कैल्शियम के लिए आप पनीर लीजिए, दूध लीजिए, दही लीजिए, दूध से बने हुए दूसरे पदार्थ लीजिए, ओट लीजिए, उसमें कैल्शियम विटामिन डी दोनों रहते हैं। इसके अलावा फिर भी यदि जोड़ों में दर्द रहता है तो महानारायण तेल आता है, मैंने फ़ोटो लगा दिया है, महानारायण तेल, इसकी सिकाई, इससे मालिश करें। थोड़ा सा पहले जोड़ों को हल्के से सिकाई कर लें, उसके बाद मालिश करें, अत्यंत आराम आएगा। एक नुस्खा बता रहा हूँ मैं आपको जो जोड़ों के दर्द में अत्यंत लाभकारी है। बड़ी हरड़ लें, सौंठ लें, अजवाइन लें, बराबर बराबर मात्रा में लें, तीनों को कूट पीस लें और एक बहुत बारीक चूर्ण बना लें, कपड़छन चूर्ण बना लें, यानी कि इतना बारीक चूर्ण कि कपड़े में से छनकर नीचे आ जाए। और उस छने हुए चूर्ण को एक डब्बे में बंद करके रख दें और इस चूर्ण का एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम को गर्म पानी से या छाछ से या मठे से लें। निश्चित रूप से जोड़ दर्द में आपको आराम आएगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।